Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले हैं Redmi Note 10। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ये है, ये फ़ोन है जो कि ऑन नहीं हो पा रहा है और ये फ़ोन जो आया है हमारे पास बहुत दूर से, अकोला से आया है और ये अकोला से बहुत दूर से भाई ने भेजा है। आप ये नंबर पे आप चाहे तो फ़ोन करके पूछ सकते हैं। और अकोला दूर है हमारे नागपुर सिटी से 278 किलोमीटर दूर है। तो देख लीजिए इस पूरा बॉक्स हमारा जो पैक है अच्छी तरीके से, अभी हम ये पूरा बॉक्स अच्छी तरीके से चेक करेंगे खोलने के पहले, इसके बाद हम इसे खोलेंगे। तो देख लीजिए बस हम ये कट लगा रहे हैं ब्लेड पे अभी। अगर आप अभी यूट्यूब चैनल पे हमारे नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। तो देख लीजिए बॉक्स खुल चुका है, भैया ने बड़े अच्छे से पन्नी में फ़ोन डाल के भेजा है अपना नोट 10। तो देख लीजिए ये फ़ोन ऑलरेडी कहीं दिखाया हुआ है, इसका पीछे का हमने पैनल चेक किया जब, तो ये पैनल ओपन ही था और ये देख लीजिए ये ऑन नहीं हो पा रहा है। अभी हम इसे चार्जिंग पे भी लगा के देखते हैं तो भी कोई रिस्पॉन्स ले रहा है और चार्जिंग पे करंट ले रहा है 0.1। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके का मामला है। अभी हम फ़ोन को फटाफट ओपन कर लेते हैं। तो देख लीजिए स्क्रू से मशीन से हम स्पीड में ज़रा फ़ोन ओपन कर लेते हैं, आपको बोर फील ना हो। तो देख लीजिए बस हमारा फ़ोन ओपन होने ही वाला है, ये फ़ोन ओपन हो चुका है। तो बस आप वीडियो में बने रहिए। तो अभी इसका हम मदरबोर्ड आपको खोल के दिखाएंगे कि मदरबोर्ड कितना क्या टेम्पर्ड है कि क्या है। कि भाई ने बोला कि मैंने वहाँ पे 3 से 4 दुकान पे दिखाया लेकिन मेरा फ़ोन बन नहीं पा रहा है। तो देख लीजिए कुछ इस तरीके की कंडीशन है बोर्ड की। बोर्ड पे ऑलरेडी किसी ने C P U M M C पे काम किया हुआ है। तो देख लीजिए। तो अभी हम फटाफट माइक्रोस्कोप स्क्रीन पे आ जाते हैं और ये पूरा आईसी वगैरह सब निकालते हैं। तो सबसे पहले हमने प्रोसेसर बाहर कर दिया है, उसके बाद यूएफएस चिप बाहर कर दिया है। और ये जितने भी पॉइंट है इसे अच्छी तरीके से हमें नीट एंड क्लीन कर देना है कि एक भी इसमें इतना सा भी डस्ट ना रहे, पूरा अच्छी तरीके से क्लीन कर देंगे हम। तो देख लीजिए बस ये क्लीन हो रहा है। तो आप वीडियो में अंत तक के ज़रूर बने रहिए। और कुछ भाई हमारे बार-बार हमारे को यूट्यूब पे एड्रेस का पूछते हैं। तो एड्रेस का मसला ऐसा है कि आप ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है इस पे हाई लिख के भेज दिए, मैं तुरंत आपको एड्रेस डाल दूँगा। आपको यूट्यूब पे पूछने की ज़रूरत ही नहीं है एड्रेस कहाँ है। आप सिर्फ व्हाट्सएप पे ये नंबर जो दिया हुआ है नीचे, इस पे सिर्फ हाई लिख के भेजिए तो मैं तुरंत आपको पूरा काम छोड़ के पहले नंबर सेंड करवा दूंगा, ठीक है। तो देख लीजिए मदरबोर्ड हमारा जो है पूरा क्लीन हो चुका है। अभी हम ये शील्ड भी आजू बाजू की जो दिख रही है ना स्टील की, वो निकाल लेंगे। उसकी वजह से हमारे को मदरबोर्ड क्लीन करने में थोड़ी तकलीफ हो रही है। तो ये जो स्टील की शील्ड है हम साइड की, ये C P U M M C के पास जो लगी है, हम ये पूरी अच्छी तरीके से इसे निकाल देंगे। तो देख लीजिए शील्ड निकल चुकी है, आजू बाजू बहुत ज़्यादा गंदगी है, उसे भी हम अच्छी तरीके से नीट एंड क्लीन कर देंगे। तो अभी हम फटाफट इसका जो प्रोसेसर है वो भी अच्छी तरीके से डीसोल्डरिंग वायर की मदद से क्लीन कर लेंगे। तो देख लीजिए प्रोसेसर है कुछ, किसी ने ऑलरेडी कोई भाई ने वहाँ रिपेयर के लिए डाला था तो उसने रिबॉल किया है इससे पहले और लगाया है। तो इनका कहना था कि फ़ोन वहाँ बन नहीं पाया है करके मैंने आपके पास 280 किलोमीटर दूर आपके पास भेजा है फ़ोन रिपेयर कराने। तो अभी हम सीपीयू को फटाफट रिवॉल्व कर लेते हैं। ये पीपीडी लगा चुके हैं अभी हमने और ये अभी हम हिट मारेंगे तो इसका हम जो हमारा प्रोसेसर है वो रिवॉल्व हो जाएगा। तो देख लीजिए प्रोसेसर रिवॉल्व हो चुका है। अभी हम पेस्ट लगा के इसे हिट मारेंगे, जो बॉल जगह पे नहीं होंगे वो प्रॉपर जगह पे आ जाएंगे। तो अभी हम मदरबोर्ड में इसको सीपीयू को फिट कर लेंगे और आईसी का नॉइज़ जहाँ है हमारा प्रोसेसर का वहीं रखना है, आड़ा टेढ़ा उल्टा सीधा नहीं लगाना है। तो अभी हमारा प्रोसेसर जैसे जैसे बैठेगा और नीचे से पेस्ट और ज़्यादा बढ़ते जाएगा, बाहर आते जाएगा। इसका मतलब ये है जो हमारा प्रोसेसर है वो परफेक्टली बैठ चुका है। तो बस हमारा जो सीपीयू अभी बैठ चुका है। तो अभी हम आ जाते हैं हमारे यूएफएस चिप पे। यूएफएस चिप को भी हमने अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है और अभी इसे हम रिवॉल्व करेंगे और रिवॉल्व करने के बाद इसे भी पेस्ट लगा के सेम वैसे ही हिट मारेंगे जैसा हमने पहले मारा था। इसको हमने दो बार किया, एक बार कटिंग करके दो बार में बढ़िया बन गई है हमारी यूएफएस चिप। अभी हम इसे भी थोड़ा सा पेस्ट लगा के इसे हिट मारेंगे। मैं थोड़ा सा बोलता हूँ पेस्ट, लेकिन मैं ज़्यादा लगाता हूँ, बाद में क्लीन कर देता मदरबोर्ड, वो बात अलग है। अभी हमें यूएफएस चिप का भी डॉट जहाँ है वहीं रखना है एग्जैक्ट, और उसके बाद हमें इसे हिट मार देना है। तो देख लीजिए बस ये यूएफएस चिप हमारी बैठने वाली है। थोड़ा सा हमने शेक किया तो मतलब ये बैठ चुकी है। अभी मदरबोर्ड को फटाफट ठंडा कर लेते हैं और फिट करते हैं। अगर आपको किसी को कोई फ़ोन रिपेयर के लिए डालना है तो ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है इस पर फ़ोन ज़रूर कीजिए, या तो व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेजिए किसी भाइयों को एड्रेस जानना है तो। यूट्यूब पे कई बार मैं कमेंट पे रिप्लाई नहीं दे पाता क्योंकि काम में रहता हूँ उसकी वजह से। तो देख लीजिए बस ये हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है गाइस, जैसा आप देख पा रहे होंगे। तो अभी हम इसके कैमरे वगैरह सभी चीज़ें चेक कर लेते हैं। ये हमारा फ़ोन हंड्रेड परसेंट ओके हो चुका है। तो चलिए मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye.